नमस्कार साथियों, मैं प्रदीप जैन RISE ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आपका welcome करता हूं। और आज हम लेकर आए हैं patwari का एनालिसिस 2023 का, जो अभी चल रहे हैं एग्जाम। देखिए, हमने कई बच्चों से डिस्कस करने के बाद ही इस टेस्ट पेपर को बनाया है और आपको बताना चाहते हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस patwari में पूछे जा रहे हैं, इंग्लिश में स्पेशली। देखिए, सबसे पहले नरेशन, जिसे हम लोग डायरेक्ट इनडायरेक्ट कहते हैं, इसके 5 से 6 क्वेश्चंस आ रहे हैं। पैसिव वॉइस 4 से 5 क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। Spelling correction 3 to 4 questions हैं, 3 से 4 क्वेश्चन स्पेलिंग करेक्शन के हैं। एंटोनिम्स और सिनोनिम्स के दो-दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। एंटोनिम्स और सिनोनिम्स के दो-दो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, टोटल 10 टॉपिक से ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इडियम्स एंड फ्रेजेज 3 से 4 क्वेश्चंस आ रहे हैं। P Q R S parajumble 2 से 3 क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, जिसे हम लोग पैराजम्बल या सेंटेंस अरेंजमेंट भी कहते हैं। फिल इन द ब्लैंक, इसमें 3 से 4 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। फिल इन द ब्लैंक में स्पेशली article और प्रपोजिशन पूछ रहा है। article और प्रपोजिशन के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं फिल इन द ब्लैंक में। कॉमन या स्पोर्टिंग एरर्स में 3 से 4 क्वेश्चन आ रहे हैं, जिसमें वही एरर होती हैं, tense की एरर, मॉडल्स की, या किसी भी तरह की एरर हो सकती है किसी भी पार्ट्स ऑफ स्पीच से। नेक्स्ट है पंक्चुएशन। पंक्चुएशन का एक क्वेश्चन देखने को आया है, ठीक है। चलिए अब हम लोग टेस्ट सीरीज स्टार्ट करते हैं और मैं आप लोगों को एक महत्वपूर्ण सूचना देना चाहता हूं। यदि किसी बच्चे को इंग्लिश में प्रॉब्लम आ रही है और उसका अप्रैल में पेपर है, तो हमारे यहाँ RISE ACADEMY में फ्री ऑफ कॉस्ट जब तक patwari नहीं होता है वो ज्वाइन कर सकते हैं। मैं सुबह एक क्लास लेता हूँ, सुबह 9 से 10:30, जो रेगुलर क्लास है। कोई भी स्टूडेंट कहीं से भी जो ऑफलाइन इंदौर में है वो ज्वाइन कर सकते हैं, हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बट हमें सिलेक्शन से मतलब है, आपका सिलेक्शन होना चाहिए और उन्हीं पैटर्न पर पढ़ाया जाएगा, उसी पैटर्न पर जिसमें patwari में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है। देखिए, मैं एक टेस्ट सीरीज भी लेकर आया हूं जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और उसी आधार पर तैयार की गई है जो प्रेजेंट में एग्जाम्स चल रहे हैं, ठीक। देखिए, पहला क्वेश्चन, ये इडियम का क्वेश्चन है। He is popular among all the villagers, he is the salt of the earth. हमें बताना है ये साल्ट ऑफ द अर्थ का मीनिंग क्या होता है। Salt of the earth, salt of the earth का मीनिंग क्या होता है इडियम के रूप में। An emotional person, a good and honest person, an angry person और हम्बल पर्सन। देखिए, इसका जो आंसर है वो होगा वी वाला, a good and honest person बोलते हैं साल्ट ऑफ द अर्थ। मैंने इसमें इडियम के 3 क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं, स्पेलिंग के 3 क्वेश्चन हैं, सभी जगह से क्वेश्चंस बनाए गए हैं जो एग्जाम्स में आ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Question number 2, he is a plain simple and sincere man, he will always call a spade a spade. इसमें जो मुहावरा है वो है call a spade a spade. इसका मतलब होता है कैंडिड, फ्रैंक, आउटस्पोकन, या जो भी कहना है मुंह पर कहना, टू स्पीक क्लियरली। तो देखिए हेल्प वन एंड ऑल ये नहीं होगा, to be outspoken, be outspoken B answer होगा। डिप्लोमेटिक का मतलब होता है कूटनीतिज्ञ, ये नहीं होगा, इसका अपोजिट हो जाएगा ये। और वेरी सेंसिटिव, बहुत ही संवेदनशील, ये भी नहीं होगा। तो इस ईडियम का जो आंसर है वो है टू बी आउटस्पोकन। कभी-कभी इसका सिनोनिम भी पूछा जाता है जिसे हम लोग बोलते हैं कैंडिड। कैंडिड होता है और जिसका मीनिंग होता है फ्रैंक, कैंडिड और फ्रैंक, फ्रैंक स्पष्टवादी, जिसे हम लोग क्लियर भी बोल सकते हैं। ठीक है, आंसर मिल गया। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, you must be afraid to speak your mind. To speak your mind दिया हुआ है मुहावरा, टू स्पीक योर माइंड, इसका क्या होगा? To speak impressively, to speak loudly, to speak exactly what is in your mind. यही आंसर है, जो दिमाग में है वह साफ-साफ बोलना। To speak exactly what is in your mind, to speak clearly ये नहीं होगा, इसका आंसर आएगा सी वाला। ठीक है, तीन इडियम्स हो गए। Next, you need three documents, you your passport, sorry यहां पर लिखा है your passport, your driving licence and a bank statement. इसमें सही पंक्चुएशन का यूज करना है। ये क्वेश्चन है पंक्चुएशन का, क्योंकि एक क्वेश्चन पंक्चुएशन का आ रहा है। तो देखिए इसमें यूज करना है कॉलन का। तो you need three documents, you need three documents, ये गलत लगा है क्योंकि जो कॉलन होता है उसका यूज हम उदाहरण की सूची या लिस्ट बनाने में यूज करते हैं कॉलन का, जिसमें दो फुल स्टॉप आते हैं, उसके बाद पूरा एक्सप्लेनेशन दिया जाता है। तो देखिए इसका जो आंसर है वो ये नहीं होगा, इसमें तो कहीं कुछ कॉमा का यूज किया गया है। यू नीड थ्री डॉक्यूमेंट्स है ना, ये भी गलत है। यू नीड थ्री डॉक्यूमेंट्स, देखिए ये दिया है your passport, your driving licence and a bank statement, ये बिल्कुल सही है, इसका आंसर सी होगा, डी वाला गलत है। यू नीड थ्री डॉक्यूमेंट्स, ये सेमी कॉलन का यूज किया गया है। Your passport, your driving licence and a bank statement, ये भी गलत है। तो आंसर क्या आएगा? फोर्थ वाले का आंसर है सी। जब कभी हम उदाहरण या सूची को डिस्क्राइब करते हैं तो हम कॉलन का प्रयोग करते हैं, ना कि सेमी कॉलन का। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं। These, the students who graduated from that school are adept at playing musical instrument. इसमें हमें बताना है, इसमें इंस्ट्रक्शन नहीं दिए गए हैं, ये सिनोनिम का क्वेश्चन है। मैं लिख देता हूं यहां पर अडेप्ट का सिनोनिम बताना है।
सिनोनिम्स क्या होगा इसका, इसका सिनोनिम क्या होगा? देखिए अडेप्ट का मतलब होता है स्किल्ड, प्रोफिशिएंट, कुशल, डेक्स्ट्रस भी बोलते हैं इसको सिनोनिम, डेक्स्ट्रस भी होता है इसका synonym, D E X T R O U S, इसका मतलब होता है कुशल, अडेप्ट। तो देखिए कंफर्टेबल तो होगा नहीं, सिनोनिम फाइंड करना है, केयरफुल होगा नहीं, अडेप्ट का मतलब होता है कुशल, प्रवीण, हिंदी में बोलते हैं प्रवीण, तो इसका आंसर होगा प्रोफिशिएंट, प्रोवर्बियल होगा नहीं। क्वेश्चन नंबर 5, इसमें क्या देखना है आपको? सिनोनिम्स, ठीक है। नेक्स्ट वन देखिए क्वेश्चन नंबर 6, इसमें भी सिनोनिम ही फाइंड करना है। Which of the following is nearest in meaning to the word prevent? Prevent का सिनोनिम क्या होगा? देखिए बूस्ट का मतलब होता है बढ़ाना, किसी को आगे करना, एनकरेज करना या सपोर्ट करना, तो बूस्ट तो होगा नहीं। प्रिवेंट का सिनोनिम होगा हिंडर। हिंडर का मतलब होता है रोकना, किसी के बाधा खड़ी करना, किसी के रास्ते में किसी को चेक करना या ऑब्स्ट्रक्ट करना भी होता है, O B S T R U C T, obstruct होता है। प्रेफर मीन्स पसंद करना होता है, और एडवांस मीन्स जो बैकवर्ड होता है उसका अपोजिट हो जाएगा एडवांस, या फॉरवर्ड का सिनोनिम क्या हो जाएगा एडवांस, बैकवर्ड और एडवांस। तो इसका आंसर आएगा बी वाला, हिंडर। हिंडर का मतलब रोकना होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 7 देखिए, profession professional athletes demonstrate a high level of skills. Demonstrate का सिनोनिम चाहिए हमें। डेमोन्स्ट्रेट का मतलब होता है डिस्प्ले करना, एक्सपोज करना, डिस्क्लोज करना, किसी को बताना या किसी चीज को डिस्क्राइब करना या बताना, एग्जीबिट करना। तो देखिए प्रूव का मतलब तो होता है सिद्ध करना, ये सिनोनिम नहीं होगा। एडेप्ट के दो मीनिंग होते हैं, एक एडेप्ट होता है चेंज करना होता है इसका मतलब, इस एडेप्ट का मतलब होता है बदलना, बदलना होता है इस अडेप्ट का मतलब ADEPT। और ADEPT का मतलब होता है स्किल्ड, जो अभी हमने देखा था। ADEPT का मतलब होता है स्किल्ड, कुशल, सक्षम या दक्ष, ये होता है अडेप्ट का। स्पेलिंग देख लीजिए। और एक्ट का मतलब होता है कार्य करना, तो ये भी नहीं होगा। और डिस्प्ले इसका आंसर होगा, डिस्प्ले का मतलब होता है शो करना, बताना, एक्सपोज करना, ठीक है। तो सेवेंथ का आंसर आएगा डी। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, out of the given four words one is spelled incorrectly, find the word that is incorrectly spelled. इस वाले क्वेश्चन में चार वर्ड दिए गए हैं, उनमें से एक वर्ड का स्पेलिंग गलत है। इसमें हमने तीन क्वेश्चंस रखे हैं, एक में ही बताना है आप लोगों को कौन सा सही है और एक बताना है कौन सा गलत है। तो ठीक है, कॉन्ट्राडिक्ट बिल्कुल सही है, कन्वीनियंस बिल्कुल सही है, मतलब आंसर नहीं है हमारा, हमें क्या फाइंड करना है, इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड, इनमें से कौन सा गलत है। तो कॉन्ट्राडिक्ट बिल्कुल सही है, कन्वीनियंस भी सही है, कर्नल की स्पेलिंग भी बिल्कुल सही है, कर्नल पढ़ते हैं इसको, तो हमारा जो आंसर है वो डी वाला है। कंपटीशन की स्पेलिंग देख लीजिए, C O M P E T I T I O N होता है competition, C O M P E T I T I O N होता है कंपटीशन। तो इसका आंसर जो है वो कंपटीशन की स्पेलिंग गलत है। ठीक, चलिए नेक्स्ट वन देखते हैं, question number 9। Out of the given 4 words only one is spelled correctly. इसमें एक सही है स्पेलिंग, वो आपको one is spelled correctly, find the word that is correctly spelled. नहीं, देखिए करेक्टली स्पेल्ड नहीं है, ये इनकरेक्टली होगा, इनकरेक्टली होगा इसका। तो देखिए एक्सरसाइज की स्पेलिंग बिल्कुल सही है, एग्जिस्टेंस की स्पेलिंग भी सही है, एक्सपीरियंस की भी सही है, एक्सप्लेनेशन का स्पेलिंग रॉन्ग है, तो मतलब इसका जो इंफॉर्मेशन है वो पहले वाला ही है। ठीक, तो देखिए एक्सप्लेनेशन का मतलब हो, एक्सप्लेन लिखोगे तो इस तरीके से लिखा जाता है एक्सप्लेन, लेकिन जब एक्सप्लेनेशन की बात आती है तो इस तरीके से लिखा जाता है एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन होगा। तो यही गलत है, बाकी के तीनों करेक्ट हैं। इंस्ट्रक्शन को एक बार और वापस से करेक्ट करेक्ट कर लीजिए। जो आपने इससे पहले वाला क्वेश्चन सॉल्व किया था वही पैटर्न का है कि इनमें से एक कौन सा गलत है, तो इनमें से एक कौन सा गलत है, एक्सप्लेनेशन का स्पेलिंग गलत है, यानी डी आंसर होगा इसका, डी आंसर होगा करेक्ट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन है इसी से रिलेटेड है ये वाला क्वेश्चन, ये थोड़ा सा अलग है। Out of the given 4 words only one is spelled correctly, find the word that is correctly spelled. ये भी पैटर्न चल रहा है, इसमें देखना है कि इसमें सिर्फ एक सही है, तीन गलत हैं, एक सही है और तीन गलत है। देखिए अच्छे से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अनटिल, टुमारो, ट्रूली और वेदर। देखिए जब कभी आप टिल लिखते हो तो दो एल आते हैं टिल में, दो एल आएंगे टिल। टुमारो लिखते हैं तो टुमारो में एक एम आता है, टुमारो एम एक आता है, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, है ना। देखिए जब कभी आप ट्रू लिखते हो, ट्रू, तो ट्रू की स्पेलिंग होगी ये, लेकिन जब ट्रूली लिखते हो तो स्पेलिंग होगी truly, T R U L Y, T R U L Y क्या होगा, truly, T R U L Y, truly, ये सही है। और वेदर की स्पेलिंग गलत है क्योंकि वेदर दो होते हैं, एक वेदर का मतलब होता है मौसम, W E A T H E R, और एक वेदर का मतलब होता है कंडीशनल इफ और वेदर के सेंस में यूज होते हैं, जिसकी स्पेलिंग होती है W H E T H E R. तो ठीक है, ये तीनों, तो इस तरह से दो तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं कि अगर मान लीजिए कभी पूछता है कि इनमें से एक कौन सा सही है और तीन सही है, उनमें से एक कौन सा गलत है, दो पैटर्न पर चल रहा है। तो हमें आंसर मिल गया है, अंटिल गलत है, टुमारो गलत है, वेदर गलत है, सिर्फ ट्रूली सही है, ट्रूली बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं।
क्या दिया है इसमें? पी क्यू आर एस से रिलेटेड क्वेश्चन है, पी क्यू आर एस। चलिए देखने की कोशिश करिए इसको, इसको अरेंज करना है आप लोगों को। P Q R S, P Q R S. Anemia refers of circulating red blood cells to decreased number and is the most common blood disorder. Symptoms can include headache, chest pains and a paleness of skin. Pale मतलब पीलापन पड़ जाना, पीला हो जाने के लिए बोलते हैं। तो देखिए एनीमिया जो है वो ओपनिंग स्टेटमेंट है और जो सिक्स नंबर का है हेडेक्स, ये क्लोजिंग स्टेटमेंट है। अब एनीमिया रेफर्स के बाद क्या आना चाहिए? एनीमिया किसको रेफर्स करता है? एंड तो आएगा नहीं डायरेक्टली, है ना। तो इसका जो स्टार्टिंग में है मतलब anaemia refers to a decreased number, ये आंसर है इसका। क्यू से स्टार्ट होगा। अगर ये क्यू से स्टार्ट होगा तो कितने ऐसे ऑप्शन है जिसमें क्यू दिया है? सिर्फ सी वाला। देखिए क्यू का हंड्रेड परसेंट कंफर्म है कि क्यू से स्टार्ट होगा। Anaemia refers to a decreased number, decreased number of circulating red blood cells. दूसरा वाला क्या हो जाएगा? पी हो जाएगा। तो इसका आंसर आएगा सी वाला। देख लीजिए इसका आंसर होगा सी, क्यू पी आर और एस। सिम्टम्स कैन इंक्लूड, देखिए सिम्टम्स कैन इंक्लूड कौन कौन से सिम्टम्स आ जाएंगे? हेडेक है, चेस्ट पेन है एंड पेलनेस ऑफ स्किन का पीला पड़ जाना। ठीक है, सी आंसर होगा इसका। चलिए एक क्वेश्चन और देखिए पी क्यू आर एस से ही। फॉसिल फ्यूल्स, इसको बोलते हैं हिंदी में जीवाश्म ईंधन। Because fossil fuels, oil, natural gas and coal take so long to, to form over millions of years are sources of energy that have developed within the earth. They are considered non-renewable. ठीक है, अब हमें देखना है कि फॉसिल फ्यूल्स तो हो गया ओपनिंग स्टेटमेंट और ये सिक्स वाला हो गया क्लोजिंग स्टेटमेंट। अब इसके तुरंत बाद कौन सा आना चाहिए? पी क्यू आर एस, इनमें से कौन सा होगा पहला? देखिए बिकॉज से स्टार्ट होगा नहीं, over millions of years, fossil fuels are source of energy, ये मिल गया मुझे आर वाला। हालांकि ऑप्शंस में भी आप देख सकते हो कि आर कितनी जगह पर दिया हुआ है। Are source of energy, are source of energy that have developed within the earth over millions of years because fossil fuels, oil, natural gas and coal take so long to form, they are considered non-renewable. ठीक है, तो इसका आंसर आएगा बी वाला। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर बी होगा। ठीक है, ये पी क्यू आर एस या पैराजम्बल या रीअरेंजमेंट के रूप में जाने जाते हैं क्वेश्चंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Choose a word that is opposite in meaning to the word in bold. I didn't know she was so learn. हमें बताना है इस लर्न का अपोजिट क्या होगा, लर्न का अपोजिट क्या होगा। देखिए जैसे यहां पर एक वर्ड लिखा हुआ है इग्नोरेंट, तो ये तो आंसर होगा इसका 100% कि इग्नोरेंट का मतलब होता है अज्ञानी, कि जिसको जानकारी नहीं है किसी चीज की तो वो इग्नोरेंट, और जिसको जानकारी है वो लर्न पर्सन है, लर्न मैन। अब एकम्प्लिस दिया हुआ है, देखिए एकम्प्लिस दो होते हैं, A double C O M P L I C E, इसका मतलब होता है सह अपराधी। सह अपराधी, अपराध करने में कोई किसी की मदद करता है तो उसे कहते हैं सह अपराधी। और इस एकम्प्लिस का मतलब होता है कंप्लीट करना, कंप्लीट मतलब पूरा करना, किसी कार्य को पूरा करने के लिए हम यूज करते हैं एकम्प्लिश्ड का। और मैच्योर का मतलब होता है परिपक्व, और वेल रीड पढ़ा हुआ अच्छे से, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, ए वाला आएगा, यानी लर्न का अपोजिट क्या होगा, इग्नोरेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 14, ये भी अपोजिट ही बताना है। The resilience of certain plants allows them to thrive in the desert. देखिए थ्राइव का मतलब बताना है हम लोगों को। थ्राइव का मतलब होता है फलना फूलना, विकास करना, ग्रो करना, डेवलप करना, फ्लोरिश भी होता है, है ना, और भी प्रॉस्पर भी होता है इसका सिनोनिम। तो अपोजिट बताना है, तो देखिए ग्रो तो होगा नहीं, फ्लोरिश भी नहीं होगा, ब्लोजम का मतलब होता है खिलना, इसका आंसर आएगा पेरिस। पेरिस का मतलब होता है डिस्ट्रॉय होना, नष्ट हो जाना, या धीरे धीरे कोई चीज खत्म हो जाती है तो हम पेरिस का प्रयोग करते हैं। पेरिस मीन्स डिस्ट्रॉय होना, नष्ट हो जाना, D E S T R O Y, destroy होना, पेरिस का मतलब होता है थ्राइव, थ्राइव मीन्स डिस्ट्रॉय। और फ्लोरिश का मतलब होता है फलना फूलना, विकास करना, ग्रो करना। तो एक लगभग ये सिनोनिम है ग्रो और फ्लोरिश। और ब्लॉसम का मतलब होता है खिलना, ब्लूम करना, ठीक है। फोर्टीन का आंसर होगा बी। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, Inventors often prefer to work in isolation. Corona काल में आइसोलेशन, आइसोलेटेड जो वर्ड है बड़ा फेमस हुआ है, आइसोलेट और क्वारंटाइन। आइसोलेट का मतलब होता है अलग होना, सेपरेट होना, आइसोलेशन। तो अब सॉलिट्यूड का मतलब भी हो जाएगा अलग। कंफाइनमेंट का मतलब होता है बंद करना, किसी को कैद करके रखना। कंफाइन एक वर्ड होता है C O N F I N E, मतलब कैद करना, कैद करना, किसी को जेल में या चार दीवारी के अंदर बंद रखते हैं तो अपन बोलते हैं कंफाइन। तो कंफाइंड का नाउन क्या बनेगा, कंफाइनमेंट। जैसे इंगेज से इंगेजमेंट, अरेंज से अरेंजमेंट, अचीव से अचीवमेंट। तो कंफाइनमेंट। सॉलिट्यूड का मतलब होता है अकेला, अलोन, एकांत या अकेले को बोलते हैं सॉलिट्यूड। ग्रुप का मतलब हो गया साथ में सभी। और लाइवलीनेस मतलब जोशीला या जिंदा, एक्टिव या स्प्राइट, है ना, फुल ऑफ स्प्राइट। तो आइसोलेशन का सिनोनिम होगा सी वाला, ये तो होंगे ही नहीं। यानी आइसोलेशन का अपोजिट क्या होगा, अपोजिट बताना है ना, सेपरेट और ग्रुप हो जाएगा। तो सी लगा दीजिए 15 का आंसर। नेक्स्ट वन देखिए, Out of the given option choose the one which is the correctly passive voice of the sentence given below. The priest gave him the Bible. आपको इसका पैसिव वॉइस बनाना है। देखिए ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, दो प्रकार के ऑब्जेक्ट दिए गए हैं और जो tense है वो verb की सेकंड फॉर्म वाला है, जिसे हम लोग बोलते हैं पास्ट इंडेफिनिट। और जब कभी पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव वॉइस बनाना हो तो आपको ध्यान रखना है वाज वर आता है और verb की थर्ड फॉर्म पैसिव वॉइस की पहचान होती है, उसमें रिक्वायरमेंट होती है उसकी, तो वाज वर चाहिए हमको। अब देखिए कौन कौन से ऑप्शन में वाज वर दिया है। The Bible was given to him by the priest. क्योंकि दो ऑब्जेक्ट दिए गए हैं, हम बाइबल से भी बना सकते हैं और हिम से भी बना सकते हैं, लेकिन बाइबल से बनाएंगे तो हम इसको टू हिम कर देंगे। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, देखिए रूल कहता है जब डायरेक्ट ऑब्जेक्ट से पैसिव वॉइस बनाते हैं तो इनडायरेक्ट को टू से जोड़ देते हैं। और आपको पता होना चाहिए डायरेक्ट ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं, निर्जीव को, और इनडायरेक्ट किसे कहते हैं, सजीव को। जो ऑब्जेक्ट होते हैं वो verb के बाद आते हैं और verb के जो पहले आता है वो सब्जेक्ट होता है। ठीक है, हम बनाते हैं पैसिव वॉइस, पास्ट इंडेफिनिट है ये, इसमें वाज वर का यूज होगा। तो केवल एक ही ऑप्शन है जिसका आंसर है जो ए, ए वाला, जिसमें वाज वर दिया है। देखो वाज दिया है, the Bible was given to him by the priest, ये तो होगा ही नहीं, यही देखना रहता है ना हम लोगों को, ये पॉसिबल नहीं है, ये प्रेजेंट कर दिया। ठीक, तो 16 का जो आंसर है वो फर्स्ट वाला होगा। 17 देखिए, out of the given option choose the one which is the passive voice बनाना है। Who gave you these orders, तुम्हें ये ऑर्डर्स किसने दिए? देखिए ये भी पास्ट इंडेफिनिट है, verb की सेकंड फॉर्म है, और जब verb की सेकंड फॉर्म होती है तो उसका पैसिव वॉइस बनता है वाज और वर। अब आपको यहां भी वही ढूंढना पड़ेगा, लेकिन यहां पर जो ऑब्जेक्ट है वो ऑर्डर्स है, दीज ऑर्डर्स है, और दीज ऑर्डर्स के अकॉर्डिंग वर आना चाहिए। तो देखिए, और हु को बाय हुम में बदल दिया जाता है पैसिव वॉइस में, तो by whom were these orders, by whom were these orders, तो by whom were you given these orders, who has given you these orders, और by whom has these orders been given to you. क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट है तो बाय हुम है ना, वर दीज ऑर्डर्स। देखिए बाय हु दो ऑब्जेक्ट है यहां पर, यू भी है और दीज ऑर्डर्स भी है। Who gave you these orders, दो ऑब्जेक्ट है। अब हम चाहें तो किसी एक से बना सकते हैं, ठीक। तो इसको हमने बनाया तो by whom were you given these orders, answer आएगा फर्स्ट वाला। दो, दो ऑब्जेक्ट दिए गए हैं, हु वाले में कभी सब्जेक्ट नहीं होता है, ध्यान रखना है। तो दो ऑब्जेक्ट दिए गए हैं, इसको बोलते हैं हम लोग इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, इसको बोलते हैं डायरेक्ट। इन्होंने किससे बनाया, इनडायरेक्ट से। तो क्या बना, by whom were you given these orders. और ध्यान रखना है पैसिव वॉइस में अगर सेंटेंस इंट्रोगेटिव है तो इंट्रोगेटिव रहेगा, नेगेटिव है तो नेगेटिव रहेगा, अफर्मेटिव है तो अफर्मेटिव। सेंटेंस का फॉर्मेशन चेंज नहीं होता है। पैसिव वॉइस में कभी भी सेंटेंस का फॉर्मेशन चेंज नहीं होता है, ये सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है, याद रखना है आप लोगों को। ठीक है, आंसर मिल गया, ये बी सी डी नहीं होंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं।
Out of the given option choose the one which is the correct passive voice. ठीक है भाई, पैसिव व्हाई डिड यू, ये तीनों जो क्वेश्चन दिए गए थे वो पास्ट के ही है, पास्ट इंडेफिनिट है ये, इसमें भी वॉज वर का यूज होगा, वॉज या वर, ये डिपेंड करेगा वॉज और वर। देखिए वॉज वर, तो चूंकि यहां पर लेटर कितने हैं, एक ही है, सच अ लेटर, तो ये ऑब्जेक्ट हो जाए, सब्जेक्ट बन जाएगा। Why was such a letter written by you, क्योंकि यहां पर एज तो होगा नहीं क्योंकि पास्ट है, सेम यहां ये भी गलत हो जाएगा और ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि ये तो हेड आ गया, हेड का मतलब होता है पास्ट परफेक्ट और हेड के साथ में बीन लगा दिया तो मतलब ही नहीं, तो आंसर क्या आएगा, फर्स्ट वाला क्या होगा, why was such a letter written by you. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। Out of the given passive voice का ही क्वेश्चन है क्योंकि इसी के क्वेश्चन ज्यादा पूछे जा रहे हैं, नरेशन के 5-6 और प्रपोज पैसिव वॉइस के 3 से 4। I can not solve these sums, ध्यान रखना है जितनी भी मॉडल वर्ब्स होती हैं उनके बाद बीई प्लस verb की थर्ड फॉर्म का यूज किया जाता है पैसिव वॉइस में, बीई प्लस बी थ्री का यूज करते हैं मॉडल वर्ब्स के बाद। हालांकि मॉडल वर्ब्स जो होती हैं उनकी संख्या होती है 13, 10 होती हैं एब्सोल्यूट मॉडल verb और 3 होती है सेमी मॉडल verb. उन सभी में बीई प्लस verb की थर्ड फॉर्म का यूज किया जाता है। तो इसका आंसर होगा these sums can not be, देखो नेगेटिव है तो नेगेटिव रहेगा, be sold by you. Answer तो इसका यही है, हम इसको देखते हैं, ये कुड कर दिया, ऐसा नहीं होता मॉडल verb में कि कैन का कुड कर दिया जाए, गलत हो जाएगा। और ये बिल तो मॉडल verb भी चेंज कर दी, ये भी चेंज कर दिया, तो ये आंसर नहीं है, इसका आंसर है फर्स्ट वाला, 19 का फर्स्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, ये नरेशन का क्वेश्चन है, इसको बोलते हैं डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। थोड़ी सी जानकारी देता हूं आप लोगों को। डायरेक्ट नरेशन का मतलब होता है जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आता है उसे हम लोग बोलते हैं रिपोर्टिंग स्पीच, और जो बाहर आता है उसे रिपोर्टिंग verb, और पूरे फॉर्मेशन को कहा जाता है डायरेक्ट नरेशन। मींस स्पीकर के द्वारा कही गई बात को लिसनर के द्वारा एज इट इज व्यक्त किया जाता है बिना किसी चेंजेस के, तो उसे कहते हैं डायरेक्ट नरेशन। और अपने शब्दों में बदल दिया जाए, कंजंक्शन लगा दिया जाता है, जोड़ दिया जाता है, pronoun को चेंज कर दिया जाता है, उसे कहते हैं हम लोग इनडायरेक्ट नरेशन। ठीक, तो देखिए, तो customs officer said to me what is your name. देखिए जब इंट्रोगेटिव बनता है तो उसमें पूछते हैं और अफर्मेटिव नेगेटिव में कहते हैं, तो पूछने के लिए आस्क्ड का प्रयोग करना पड़ेगा आपको रिपोर्टिंग verb में। तो customer customs officer asked me what my name was, answer तो यही होगा W H plus subject plus helping verb. ये बिल्कुल भी नहीं होंगे क्योंकि देखिए my name अकेला रख दिया, टू टेल इंपरेटिव सेंटेंस में होता है ऐसा, टू टेल हिम, ये भी गलत हो जाएगा। What my name was, what my name was, है ना, व्हाट माई नेम वाज, क्योंकि यहां पर टू का यूज कर दिया, आस्केड मी टू टेल। ठीक है, क्लियर हो गया सभी को? तो आंसर क्या आएगा? फर्स्ट वाला, क्वेश्चन नंबर 20 का फर्स्ट। 21 देखिए, ये भी नरेशन का ही क्वेश्चन है। I said to my brother let's go to some hill station for a change. देखिए लेट वाला जब भी बनाते हैं तो आपको देखना पड़ेगा कि लेट वाले में एडवाइस है, मतलब सजेशन है, कि रिक्वेस्ट है, कि ऑर्डर है। लेट वाले तीनों तरीके से, तरीके से बन सकते हैं। तो आपको देखना है कि यहाँ पर क्या सेंस निकाला। लेट्स का मतलब होता है यहाँ प्रपोज या सजेस्ट का यूज करते हैं। तो देखिए I suggested to my brother, इसमें आपको ध्यान रखना है कि जो प्रपोज और सजेस्ट होता है उसके बाद हम ऑब्जेक्ट आने पर टू का यूज कर सकते हैं क्योंकि वो इंट्रांसिटिव verb माने जाते हैं, जबकि टोल्ड के बाद हम टू का यूज नहीं करते हैं। टोल्ड और आस्क्ड के बाद हम टू का यूज नहीं करते हैं। तो I suggested to my brother that we should go to some hill station for a change. Answer तो इसका यही होगा फर्स्ट वाला। अगर आप बोलते हैं कि सर सेकंड वाला और देख लेते हैं तो ठीक है, I suggest, सजेस्ट नहीं होगा, सजेस्टेड होगा, और टू लगाना भी जरूरी है। और वी कुड, कुड कहां से हो जाएगा, क्योंकि यहां पर एडवाइस की बात हो रही है, सजेशन की बात हो रही है, तो कुड का यूज नहीं करेंगे। दूसरा, तीसरा वाला, सी वाला देखिए, I suggest to my brother that, to लगा दिया लेकिन सजेस्टेड होगा, दैट से जोड़ दिया, we can go to some, यहां पर एबिलिटी कैपेसिटी की बात हो रही है कैन लगाकर, जो कि गलत है। लास्ट वाला देखिए, I suggested to my brother that we shall, ये भी गलत हो गया, वी शुड होना चाहिए था, और यहां पर I suggested to my brother that we should go, ना कि गोइंग। ठीक है, तो ये भी गलत है। तो आंसर आएगा लेट वाले का फर्स्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए 22, the teacher said to me you have not done your work well. The teacher said to me you have not done your work well. बनाइए इसको अच्छे से। देखिए सेंटेंस को आइडेंटिफाई करिए। ये जो नरेशन का जो टाइप है वो अफर्मेटिव है, और अफर्मेटिव को हमेशा दैट से जोड़ा जाता है। और आई और बी यदि स्पीच में कहीं भी आते हैं तो उसे हम ऑब्जेक्ट से चेंज करते हैं, और यू को ऑब्जेक्ट से और आई और बी को सब्जेक्ट से। अगर यहाँ पर आई और बी होते तो रिपोर्टिंग verb के सब्जेक्ट से चेंज करते और यू को रिपोर्टिंग verb के ऑब्जेक्ट से, तो डेफिनेटली यहाँ पर आई हो जाएगा। और रिपोर्टिंग verb चूंकि पास्ट में है तो स्पीच को भी हम पास्ट में चेंज कर देंगे, और योर का क्या हो जाएगा, माई। ठीक, तो ऐसा कौन सा ऑप्शन दिया है, ढूंढिए आप, वही आंसर है। The teacher told me that I had not done my work well. ज्यादातर हमारे जो आंसर है वो पहले वाला ही है, the teacher told me that I had not done my work, यही आंसर होगा। दूसरा वाला देखिए, the teacher told me that I have, ये इसको चेंज नहीं किया सीक्वेंस ऑफ tense को, बाकी का सही हो जाता।
तीसरा वाला देखिए, the teacher told me that I had not been, ये एक्स्ट्रा कर दिया। प्रेजेंट परफेक्ट का क्या होगा? Past perfect. यदि रिपोर्टिंग verb पास्ट में है तो स्पीच में हम सीक्वेंस ऑफ tense का प्रयोग करते हैं। बस शर्त है कि स्पीच में यूनिवर्सल ट्रूथ, हैबिचुअल फैक्ट और प्रोवर्ब नहीं आना चाहिए। उस केस में हम सीक्वेंस ऑफ tense का यूज नहीं करते हैं। ठीक है, तो ये, ये भी नहीं होगा आंसर। और डी वाला, the teacher told me that I have, यही सेम मिस्टेक है, हैव का क्या होना चाहिए था? हेड, और नॉट दिया है तो नॉट होगा, लेकिन बीन का यूज हम नहीं करेंगे, तो ये भी गलत है। तो 22 का आंसर आएगा फर्स्ट वाला। ठीक है, चलिए 23 देखिए, 25 ही क्वेश्चन है। He said Asif slipped when he was trying to board a bus. देखिए, he said Asif slipped when he was trying to board a bus. तो आसिफ टोल्ड, टोल्ड में नहीं बदलेंगे भाई। क्यों नहीं बदलेंगे? क्योंकि रिपोर्टिंग verb में दिए गए से, सेज और सेड को टोल्ड में तब बदलते हैं जब ऑब्जेक्ट दिया हो। ऑब्जेक्ट नहीं दिया तो सेड का सेड ही रहेगा, सेड को टोल्ड में कन्वर्ट नहीं करेंगे, नहीं चेंज करेंगे। तो he said that Asif slipped when he was trying to board a bus. देखिए, ही आसिफ स्लिप्ड नहीं होगा, पास्ट इंडेफिनिट को पास्ट परफेक्ट में चेंज करना पड़ेगा, इसलिए गलत है। तो पहला वाला गलत। He said that Asif was sleeping, ये भी गलत हो जाएगा। He said that Asif has slept, present perfect कहां से आ गया, दिया ही नहीं है क्वेश्चन में, ये भी गलत। अब देख लीजिए आंसर क्या है इसका। इसका आंसर आएगा डी वाला। He said that, he said that Asif had slept when he had been. देखिए पास्ट कंटिन्यूअस को पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में चेंज किया जाता है, याद रखना है। He had been trying to board a bus. ठीक, तो इसका आंसर आएगा 23 का डी वाला। चलिए क्वेश्चन नंबर 24, इसमें आपको देखना है 24 और 25 में एरर फाइंड आउट करना है, क्योंकि 2 से 3 क्वेश्चन एरर के आ रहे हैं। तो देखिए पहला question, I was shocked to hear that her husband died of an accident. जब किसी की मृत्यु दुर्घटना से होती है तो हम इनका यूज करते हैं या फ्रॉम का, लेकिन अगर कोई व्यक्ति बीमारी से मरता है तो हम प्रपोजिशन ऑफ का प्रयोग करते हैं। जैसे he died of cancer, he died of typhoid या जॉन्डिस। तो ये डिसीज तो है नहीं, दुर्घटना है, तो आप इसकी जगह चाहें तो इनका प्रयोग कर सकते हैं, सही हो जाएगा। क्या होगा इसका answer? I was shocked to hear that her husband died in an road या in an accident. In an, तो इसमें ऑफ की जगह क्या लगाएंगे? इन। तो एरर किस भाग में जाएगा? सी पार्ट में। 24 का जो एरर है वो सी होगा।
मतलब करेक्शन करना है तो किस भाग में करेंगे? सी वाले में। क्या करेक्शन करेंगे? डाई के बाद इन का प्रयोग करेंगे, die in an accident. In या फ्रॉम में से कोई भी लगा सकते हो, मतलब हार्ट अटैक से या किसी दुर्घटना से मृत्यु होती है तो इन या फ्रॉम का यूज किया जाता है, और बीमारी से होती है तो ऑफ का। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 में देखिए, द रीजन फॉर, आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं, the reason, the reason why के बाद में कंजंक्शन के रूप में दैट का यूज किया जाता है, ना कि बिकॉज का, क्योंकि डबल क्वेश्चन हो जाएगा। बिकॉज ऑलरेडी क्वेश्चन पूछने का काम करता है क्योंकि, और रीजन का मतलब भी कारण होता है, तो इसलिए इसका सही होगा the reason for his failure is, इस बिकॉज की जगह लगा दीजिए दैट, सही हो जाएगा। बिकॉज की जगह क्या आएगा? That. The reason for his failure is, because की जगह that he didn't study at all. At all का मतलब वह बिल्कुल भी नहीं पढ़ सका, उसकी फेल्यूर का कारण क्या था? देखिए the reason for his failure is that he didn't study at all, मतलब उसने बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं की इसलिए वो फेल हो गया। ठीक है, तो सभी के लिए बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से एग्जाम करें। और मैंने जो बेस्ट हो सकता था, जो मेरे आंकड़े हैं, जो मैंने एनालिसिस किया इन पेपर्स के आधार पर, वो आप लोगों को बताया है। इस पेपर में सभी तरह के क्वेश्चंस हैं, इस टेस्ट पेपर में सभी तरह के क्वेश्चंस को हमने समाहित किया है। ठीक है, अगर फिर भी किसी बच्चे को प्रॉब्लम है तो हमारी ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। मैंने आपको बता ही दिया है, मेरा मोबाइल नंबर भी इसमें मेंशन किया हुआ है। जो इंदौर में रह रहे हैं वो आ सकते हैं, और उनका पर्सनल भी कोई प्रॉब्लम हो, जैसे आ, कोई क्वेश्चन में डाउट हो तो मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, क्लास में आकर भी पूछ सकते हैं। ठीक है, चलिए, थैंक यू।